Hello everyone, welcome to Career Information. Logistic Infotech Private Limited, जिसमें बहुत सारी वैकेंसी निकली है। सबसे पहली बात तो ये जो कंपनी है ये अलग-अलग ऐप डेवलप करती है, क्रिएट करती है, मोबाइल ऐप, उसके बाद में वेब पेज डिज़ाइन, ये सारे इसमें ये कंपनी काम करती है। यहाँ पे जो वैकेंसीज है तो बहुत सारी वैकेंसीज फ्रेशर्स के लिए भी है। सबसे पहली जो है वो है पीएचपी डेवलपर की। यहाँ पे आपका जो एजुकेशनल क्राइटेरिया है वो simply B M E, B tech, M tech, M C A या फिर एम एस सी I T तो भी आपका चलेगा। उसके बाद में अगर आप फ्रेशर हो तो भी आप अप्लाई कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी उन्होंने मेंशन किया है zero to two year experience. उसके बाद में जब भी आप जो भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना, लगभग छः पोजीशन है इस पोस्ट के लिए। एक चीज़ याद रखना कि Job Description अच्छे से पढ़ के जाना, क्योंकि आपका वही नॉलेज वो टेस्ट करने वाले हैं। तो मोस्टली जो मेन नॉलेज है वो है आपका, आपको पता होना चाहिए पीएचपी प्रोग्रामिंग के बारे में, पीएचपी प्लेटफॉर्म के जो लिमिटेशंस है वो सारी चीज़ें बाद में। उसके बाद में आपका जो H T M L five या फिर C S S three JavaScript के बारे में भी, इन टेक्नोलॉजीज़ के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। तो मेनली फोकस इस पे करो अगर आप अप्लाई कर रहे हो तो। अप्लाई कैसे करना है, सिंपली आपको अप्लाई now पे क्लिक करना है। अपडेटेड रिज्यूम आपके पास रखो, ओके, और अच्छे से अप्लाई करो। उसके बाद में नेक्स्ट जो पोस्ट है वो है आपकी एंड्रॉयड डेवलपर की। आप मल्टी पोस्ट को भी अप्लाई कर सकते हैं, बस आपको अप्लाई सेपरेटली करना है। इसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में खैर दे दिया है। इसका जो Job Description है उसके पहले हम ये देखते हैं कि इसका जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो सेम है, zero to three year experience. अगर आप एक्सपीरियंस होल्डर हो, एंड्रॉयड डेवलपर में आपने काम किया है एज अ, तो आपको यहाँ पे बहुत अच्छा एक अपॉर्चुनिटी है और प्रेफर भी किया जाएगा। फ्रेशर हो तो भी आप अप्लाई कर सकते हो, ओके। उसके बाद में मेनली जो Job Description है वो है आपको पता होना चाहिए कि ओपन सोर्स एंड्रॉयड इकोसिस्टम, उसके बाद में libraries available for common task, उसके बाद में translate design and wireframes into high quality code three, identify and correct bottlenecks and fix bugs, उसके बाद में handle client communication if required, उसके बाद में आपको अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए गूगल एंड्रॉयड डिजाइन प्रिंसिपल या फिर इंटरफेसेस गाइडलाइंस की, परफॉर्म कोड रिव्यू री, या फिर परफॉर्म रिलीज प्रिपरेशन। तो ये सारी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। ऐसा नहीं कि आपको सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, लेकिन यस Job Description बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसको एक बार ओवरलुक करके जाना, ओके। और यस इन डिटेल आपको लिंक मैंने प्रोवाइड कर दी तो आप चेक कर सकते हो। उसके बाद में नेक्स्ट जो पोस्ट है वो है आपकी आईओएस डेवलपर की। इसमें जो है जैसे कि एंड्रॉयड डेवलपर है वैसे ही आईओएस डेवलपर की पोस्ट है, बस आपको आईओएस प्लेटफॉर्म के बारे में पता होना चाहिए, जैसे कि एंड्रॉयड डेवलपर को एंड्रॉयड प्लेटफॉर्म के बारे में पता होना चाहिए। उसके बाद में उनको बहुत सारी जो अलग-अलग यहाँ पे लैंग्वेजेस है उसमें भी ये लोग प्रोफिशिएंट मांगते हैं। उसके बाद में डेटाबेस का भी आपको नॉलेज होना चाहिए। उसके बाद में एक्सएमएल, ओके, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। उसके बाद में experience with the third party libraries and APIs, उसके बाद में accelerate and refer all project beyond the scope of authority, complete assign projects in the timely manner. ये तो खैर हर आपको कोई भी प्रोफेशन में वो तो चाहिए। Again same education qualification and तीन साल तक एक्सपीरियंस, या फिर आप फ्रेशर हो तो भी चलेगा। ओके, उसके बाद में वर्डप्रेस डेवलपर की बात करेंगे। इसमें आपका जो है आपको पता होना चाहिए कि PHP back end development knowledge उसके बारे में होना चाहिए। वेब एप्लीकेशन वेबसाइट्स कैसे इंटरफेस करते हैं और कैसे डेवलप करते हैं, फ्रंट एंड टेक्नोलॉजीज के बारे में आपको पता होना चाहिए। बाकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन वो वो बारी बाकी सारी चीज़ें सेम है। ओके, उसके बाद में नेक्स्ट जो पोस्ट है वो है वेब डिज़ाइनर की। इसमें आपका H T M L five, C S S three, JavaScript, jQuery, A J X या फिर बूटस्ट्रैप, you I you x, ये सारी चीज़ों के बारे में अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। उसके बाद में एबिलिटी होनी चाहिए टीम के साथ इंडिपेंडेंटली या फिर टीम के साथ काम करते, make responsive layout, convert P S D to H T M L file, ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। ओके, उसके बाद में यस ये ग्राफिक डिज़ाइन स्किल्स आपको आनी चाहिए। Okay, cutting edge websites, mobile apps के लिए zero to one year experience. Okay, बाकी सेम क्वालिफिकेशन है। उसके बाद में हम बात करेंगे Business Development Executive की, बीडीई की ये पोस्ट है। यहाँ पे भी आपका सेम क्वालिफिकेशन है, बस थोड़ा आपका ये जो है ये थोड़ा अलग हो जाएगा अभी, क्योंकि इसमें आपको Business Development Executive के हिसाब से सोचना है, जो बहुत सारी जगह पे निकलते हैं जहाँ पे आपको बिजनेस को डेवलप कैसे करना है वो सारी चीज़ें बहुत ज़रूरी है इस पोस्ट के लिए। ओके, तो आपके जो है वो कॉन्टैक्ट्स, ओके, बहुत ज़रूरी है, network of contacts that will support the work of business development. उसके बाद में maintaining continuous client relationship through the client follow up, responding to their queries if any. तो इसका मतलब ये है कि आपको कस्टमर के साथ यहाँ पे बात करनी है और जो भी या फिर क्लाइंट्स मोस्टली आपको उनके साथ बात करनी है कस्टमर से ज़्यादा, तो आपको टेक्निकल नॉलेज भी होना चाहिए। ओके, तो इसलिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन सेम है। To manage web, telephone and email based queries. Okay, जो भी क्वेरीज आपको पास ऑन भी करनी है, आपको सॉल्व भी करनी है। ओके, उसके बाद में to develop propositions, presentation, reports as required by the internal management team और क्लाइंट्स। ओके, और तो ये क्लाइंट बेस आपका पोस्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके ऊपर बहुत सी चीज़ें यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, कैसे आपको बिजनेस को डेवलप करना है। ओके, उसके बाद में अगर नेक्स्ट जो पोस्ट है वो है रिएक्ट नेटिव डेवलपर। इसमें आपका जो है zero to one year same qualification, should be able to develop complex and data driven apps using React Native framework जो मोस्टली यूज होता है। जावास्क्रिप्ट का नॉलेज होना चाहिए, रिएक्ट नेटिव रिडक्स के बारे में आपका वर्किंग एक्सपीरियंस भी होना चाहिए और आईओएस और एंड्रॉयड दोनों प्लेटफॉर्म आपको पते पता होने चाहिए। ओके, उसके बाद में Should be able to develop code using code editor Visual Studio Code. Okay, तो यस, बाकी सारी चीज़ें मैंने आपको अभी बता दी है, जो भी इन डिटेल है। आप जो भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करने वाले हो, आप सारे पोस्ट को भी अप्लाई करने वाले हो, तो Job Description इन डिटेल पढ़ के जाना। कुछ कुछ चीज़ें थी जैसे मैंने आपको बता दी है, ऐसा नहीं कि आपको पूरा ही आना चाहिए, लेकिन Fresher हो तो आपको थोड़ा बहुत नॉलेज होना चाहिए, लेकिन फॉर द स्टार्टअप ये बहुत अच्छी एक अपॉर्चुनिटी है। ओके, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में आपको दे दिया है, तो आप जाके फॉर्म फिलअप कर सकते हो। सीवी आप अपडेट करके रखना है Job Description के हिसाब से, सही चीज़ें लिखना। ओके, बाकी सब्सक्राइब करो, जो भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन है आपको ये चैनल पे मिल जाएंगे। So thank you all and all the best. Telegram channel का भी लिंक मैंने दे दिया है, ओके, तो आप ज्वाइन कर सकते हो। And yes, hit the bell icon and all the best.